जैहिंद इस वीडियों नोग उमय एक्सपोर्स कंपणी बारें बात करेंगे अज इसका आई पीओ ओपेन हो रहा है तो इस वीडियों जानने का प्रयास करें कि हमें इस आई पीओ के लिए बिट प्लेस करना चाहिए नहीं प्लेस करना चाहिए और किसी भी कंपणी के आई प्लाइ करने के लिए क्या कैसी ध्यान में रखना जरूरियों होता है इसके बारे में आपको बताऊंगा आई बीडियों सुरू करते हैं सबसे पहले कि किसी भी कंपनी के आई पीओ में जब आप बीट प्लेस करने जाए तो हमें साथ दो तीन बातों को ध्यान में रखेग सब्सक्राइब और उसका लावां कंपनी इंपोर्ट भी करते हैं समाने मांगाती है बर्मा कनाडा इस इस का होता है तो बुद्पर आप अप समझकें अब फन्डामेंटल देखते हैं कि इस कंपनी का ऐसा है सब्दम इसे मैंने 3 साल का डाटा लिया हुए sì इसमें आप थोड़ा से खर्चे में घिराऊट आया है एक गाहराई से देखेंगे तो आप पाएंगे कि छिसाब से कंपणी के खर्चे भी उससे अनुपाद. और खर्चा भी इसका तोड़ा ही कम है मतलब मान सकते हैं कि जतना कमपनी कमा रही लगभग लगव उतना खर्चा ही कर दे रहे कंपनी के पास आप गहराई से कुछ ज्यादा बच नहीं रहा है और इसका जो प्रोफिट है प्रोफिट बढ़ रहा है देखिए 2020 में 2.9 क्रोण का प्रोफिट हुआ है और 2020 में 8.3 क्रोण का कमपनी को प्रोफिट हुआ है लेकिन उसके बावजूद कंपनी का प्रोफिट बढ़ा है अगर एक निगेटिव पॉइंट की बात करना तो यह है कि कंपनी ऊपर 38 क्रोण रुपए का डेप्ट है और यह कर्जा धेरे बढ़ते जा रहा है इसका लावब कंपनी का रिभीन एक साल से गीड़ रहा है यह आपने देखा साथ में पांस कौण रुपए का डिस्प्यूट चल रहा है कंपनी को पर इसका केस चल रहा है कोड में अगर कंपनी वह केस नहीं कर पाती है तो पांस कौण रुपय जो है company को पॉकेट से देने होंगे यहां तका बात समझ गए अब आईए हम लोग देखते हैं कि यह IPO कब से ओपन हो रहा है कितने दिन तो खुला हुआ है और इसका लौट साइज और इसका प्राइस क्या-क्या है समझेंगे यह आई-प्यू ओपन हो रहा है आज से यानि कि 28 मार्च से और आई-प्यू क्लोज हो जाएगा 30 मार्च को आपको पता है आई-प्यू में तीन दिन के लिए ही टाइम मिलता है बीट प्लेस करने के लिए इसी के अंडर में आपको बीट प्लेस करना रहता है अब समझे इसका प्राइस रखाए गया पैसाट चांट सब्सक् के किस में हमेख साइस उठाए जाता है यहीं मैक्सिम प्राइस होता है इसका साप कर लोपीय का यानि यहां कंपनी इस आई-प्यू की ज़रे 60 क्रों बजाट से उठाना चाहा रही है और इसका रख == का आपको पता होना चाहिए की आई-प्यू में आप अपने मंद से चैं और चुकि हम लोग रिटेल केटेग्री से आते हैं तो हम लोग IPO में मैक्सिमुम दो लाख रुपय तक का सेर्स बाइ कर सकते हैं यहां समझेंगे कंपनी का फेस्ट बूल यह दस रुपया और लिश्टिंग होगा नसी बीसी पर आज जितने भी आते हैं उनका लिश्टिंग नहीं होता है अब इसके बारे हम बात करें कि यहीं हमें इसमें बीट करना चाहिये इसका नाम में बशी club भोस्त बड़ करते चैनि की नाम में एक फोट्स लगा है लेकिन कंपनी के रेभिन्यू का जो बड़ा हिस्सा है इसके इंपोर्ट वाले बिजनस जाता है दूसरा बात मैंने आपको कहा कि पांच क्रॉन रॉपए का भी इसके उबर डिस्प्यूट चल रहा है कंपनी का केस चल रहा है कोट में यह एक नि करते हैं मार्केट में कितने लोग उसके चाहने वाले हैं तो अभी तो इसमें तीन दिन टाइम बचा है आप दूसरे तिसरा दिने देख लिएगा यह आई प्यों कितना सब्सक्राइब हुआ है अगर अच्छा खासा लेश्टिंग नहीं होता है तब आप इसमें बीट प् कर दो दो क्या